T20 विश्व कप में भारत ने अपने पहले दोनों ही मुकाबले जीतकर एक बेहतरीन शुरुआत कर दी है, लेकिन भारत के लिए KL Rahul का फॉर्म चिंता का कारण बना हुआ है। KL Rahul ने पहले पाकिस्तान के खिलाफ चार रन की पारी खेली और इसके बाद नीदरलैंड्स के खिलाफ भी राहुल नौ रन बनाकर आउट हो गए। यानी KL Rahul के बल्ले से दो मैचों में सिर्फ तेरह ही रन आए हैं। फैंस तो राहुल को टीम से बाहर करने की बात भी कह रहे हैं, लेकिन इसी बीच राहुल को फॉर्म में वापस आने का गुरु मंत्र मिल गया है। आपको याद होगा कि कुछ वक्त पहले तक कोहली भी ऐसी ही खराब फॉर्म से जूझ रहे थे, लेकिन अब कोहली जो कमाल कर रहे हैं वो पूरी दुनिया देख रही है। ऐसे में कोहली वाला गुरु मंत्र ही राहुल के हाथ भी आ गया है। इस ट्रिक के बारे में बाद में बताएंगे, पहले ये बता देते हैं कि भारत के बैटिंग कोच विक्रम राठौर ने KL Rahul को लेकर क्या कहा है। विक्रम राठौर का कहना है कि टीम KL Rahul के साथ ही ओपनिंग करेगी, उनकी फॉर्म वापसी का इंतजार किया जाएगा। राहुल को टीम मैनेजमेंट टाइम देना चाहती है, ऐसे में उन्हें बाहर नहीं किया जाएगा। अब ये खबर सुनकर पंत के फैंस का दिल तो टूटा होगा, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि पंत से ओपनिंग करवाई जा सकती है, लेकिन विक्रम राठौर के इस बयान के बाद ऐसा लग रहा है कि अब पंत को कुछ और मैचों के लिए बेंच पर बैठे रहना पड़ सकता है। अब बताते हैं उस गुरु मंत्र के बारे में जिससे KL Rahul वापसी कर सकते हैं। दरअसल राहुल टीम के मेंटल कंडीशनिंग कोच पैडी अप्टन से मुलाकात करेंगे, जिनसे कोहली ने खराब फॉर्म और मेंटल हेल्थ को लेकर बात की थी। राहुल भी अपनी मेंटल हेल्थ और खेल को लेकर पैडी अप्टन से चर्चा करेंगे और फॉर्म में वापसी करने को लेकर मदद मांगेंगे। बताया जा रहा है कि राहुल पैडी की बातचीत साउथ अफ्रीका के खिलाफ मैच से पहले हो सकती है। अगर राहुल फॉर्म में वापस आ जाते हैं तो ये भारतीय टीम के लिए बहुत बड़ी राहत की खबर होगी। न्यूज़ नेशन स्पोर्ट्स के लिए चिराग सुखीजा की रिपोर्ट।